Hi guys, welcome back to distance between. मैं हूं शुभम और इस टाइम मैं हूं bali indonesia में। bali मैं पहले भी आ चुका हूं और वीडियो बना चुका हूं, लेकिन इस बार मैं आपको और भी डिटेल इन्फॉर्मेशन दूंगा। बहुत सारे honeymoon पर जाने वाले लोग यहां पर आते हैं और वो डिटेल यहां की जानना चाहते हैं, तो मैं आपको बताऊंगा कि यहां पर आप वीज़ा कैसे ले सकते हो, क्योंकि वीज़ा की यहां पर फ़ीस क्या होती है और रूल्स कुछ चेंज हुए वो भी मैं आपको बताऊँगा। साथ ही यहाँ पर सिम कार्ड कितने का मिलता है, यहाँ पर आपको कहाँ पर स्टे करना चाहिए, कौन सी लोकेशन पर कहाँ पर इंडियन फूड, वेजिटेरियन फूड आपको मिल सकते हैं, कौन कौन सी प्लेसेस यहाँ पर विजिट कर सकते हैं, कौन सा यहाँ पर करेंसी चलती है और कितनी वैल्यू है। साथ ही यहाँ पर और भी बहुत सारी प्लेसेस के साथ डिटेल इंफॉर्मेशन के साथ मैं आपको बजट बताऊंगा और itinerary भी। तो पूरी जानकारी के लिए पूरी वीडियो को जरूर देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। आप मुझे फेसबुक और इंस्टा पे फॉलो भी कर सकते हैं। तो आइए मेरे साथ एक्सप्लोर करिए ये खूबसूरत से समुंदर वाला bali. आप इंडिया के किसी भी लोकेशन पे रहते हैं, bali के लिए डायरेक्ट फ़्लाइट मिलना थोड़ा सा मुश्किल है। bali के जो एयरपोर्ट को या कोड बोलते हैं वो डेनपसार करके होता है और आपको अगर डायरेक्ट फ़्लाइट मिल भी जाती है तो वो काफ़ी कॉस्टली होगी। अब बात करते हैं कि सस्ती फ़्लाइट आपको कहाँ से मिलेगी। सस्ती फ़्लाइट के लिए आप जा सकते हैं कोलकाता के लिए। कोलकाता से आपको bali के लिए फ़्लाइट मिल जाएगी, लेकिन वही इनडायरेक्ट फ़्लाइट होगी। जो कॉस्टिंग आएगी वो अराउंड आपकी 25 से 30 हज़ार रुपये पर पर्सन आना और जाना लग सकता है। डिपेंड करता है, कई बार सस्ता भी मिल सकता है एडवांस में अगर आप करवाते हैं तो। मेरी भी फ़्लाइट कोलकाता से थी और फ़िलहाल मैं कुआलालंपुर में जो लेओवर है वहाँ पर रुका हूँ और 12 घंटे का लेओवर है लगभग, और फिर उसके बाद यहाँ से अब जा रहा हूँ मैं bali के लिए। जो टाइम लगा है कुआलालंपुर तक पहुँचने का कोलकाता से, वो लगभग 3.5 घंटे का है और लगभग यहाँ से भी 3 घंटे या 2.5 घंटे लगते हैं bali तक पहुँचने में। तो आगे वीज़ा की जो प्रोसीडिंग्स होगी वो मैं आपको बताऊँगा, कैसे होगा क्या होगा, सारी डिटेल वीडियो में धीरे धीरे मिलती रहेगी, बस बने रहिएगा।
हमारे इंडिया और bali के बीच लगभग 2.5 घंटे का टाइम डिफरेंस है और bali का टाइम इंडिया से 2.5 घंटे आगे चलता है। वहीं इंडिया से bali पहुंचने में आपको आपकी फ्लाइट के अनुसार 8 से 24 घंटे तक लग सकते हैं।
पहुंच गया हूं मैं bali के एयरपोर्ट पर। अभी एयरपोर्ट का नाम क्या है, बाकी क्या क्या चीज़ें हैं, वीज़ा का सबसे इम्पोर्टेंट, चलते हैं वो जानते हैं। इमिग्रेशन मेरा क्लियर हो गया है और अब जो मैं आपको इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ, अगर आप bali आ रहे हैं या indonesia आ रहे हैं, आपके लिए बहुत ज़रूरी होने वाली है ये इन्फॉर्मेशन, जो कि वीज़ा से रिलेटेड होगी। तो वीज़ा के लिए मैं जैसे ही बाहर आ गया इमिग्रेशन काउंटर पर, तो इमिग्रेशन काउंटर पर पहुंचा तो उन्होंने कहा भैया इमिग्रेशन के लिए आपको वीज़ा की फ़ीस देनी पड़ेगी। मैंने कहा वीज़ा की फ़ीस? तो कहे हाँ। तो मैं गया पेमेंट काउंटर पर, वीज़ा की फ़ीस के पेमेंट काउंटर पे मैंने दिए $34 इंडियंस को देना पड़ेगा या किसी को भी, क्योंकि सबके लिए सेम था। और उसके बाद आपको ये मिलता है और आपको 30 दिन का इसके थ्रू वीज़ा मिल जाता है, जो कि एक्सटेंडेड भी होता है। और फिर वापस आप इमिग्रेशन काउंटर पर आते हैं और आपके पासपोर्ट पर ये लग जाता है, यहाँ पे सब लिखा हुआ है, जो कि एक्सटेंडेड होता है। तो ये वीज़ा आपको इस तरह से मिल जाता है और फिर इसके बाद स्टैंप लगाइए और बाहर आ जाइए। तो ये पूरी इन्फॉर्मेशन थी, आपके लिए बहुत ज़रूरी है। लेकिन इसके लिए आप फ़्लाइट टिकट और एकोमोडेशन बुकिंग आप करके रखें पहले से। जनरली मुझसे तो नहीं मांगा, लेकिन जनरली ये चीज़ें होनी चाहिए। तो ये डिटेल आपको दे दी है। लेकिन अब इसके बाद मैं आपको जो बताने वाला हूँ, सिम कार्ड के बारे में बताऊँगा, करेंसी के बारे में बताऊँगा, bali की जो प्लेसेज है वो तो कवर करूँगा। तो वीडियो में थोड़ी लंबी होगी, लेकिन जिनको भी जाना है ये बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है वीडियो और बहुत ईजी होगी प्लानिंग के लिए। तो चलते हैं बाहर और यहाँ से होटल के कितना दूर है, क्या खर्चा है, सब चीज़ें जान जाएंगे।
एयरपोर्ट से बाहर निकलने के लिए आपको कस्टम डिक्लेरेशन भी करना होता है, जो आप चाहे तो यहाँ आकर या 72 घंटे पहले भी कर सकते हैं, जिसके लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक है। साथ ही एयरपोर्ट से बाहर आकर आपको सिम कार्ड भी मिल जाते हैं, जो कि कम से कम 1300 से 1500 रुपए में मिलते हैं। लेकिन सस्ते सिम कार्ड के लिए मैं आपको आगे वीडियो में जानकारी दूंगा।
एयरपोर्ट पर जैसे ही आप कस्टम डिक्लेरेशन करते हो, आप आ जाते हो बाहर और यहाँ पर आपको मनी चेंजर कई सारे दिखेंगे, ये है, ये है, ये है। लेकिन एक प्रॉब्लम की बात आपको बता देता हूँ, यहाँ पर इंडियन रुपीज़ नहीं दे रहे हैं। लिटरली यहाँ पे इंडियन रुपीज़ को कन्वर्ट नहीं कर रहे हैं और आपके पास यूएसडी होनी चाहिए या फिर यूरो होनी चाहिए। जो लिस्टेड करेंसीज़ है वो मैं दिखा दे रहा हूँ आपको। तो यही सारी करेंसीज़ केवल ले रहे हैं, तो इस बात का आप ध्यान रखें यहाँ पर। और मेरे हिसाब से आपको यहाँ पर डॉलर लेके आना चाहिए, मतलब इंडियन रुपीज़ आप इंडिया में ही कन्वर्ट करा लें डॉलर में और फिर उसके बाद डॉलर यहाँ पर ले आएँ। हालांकि इसमें आपका बहुत ज़्यादा एक्सचेंज भी चार्जेस नहीं लगते हैं और यही बेटर भी रहता है। लास्ट टाइम भी मैंने यही बताया था, लेकिन इस बार ये ध्यान देने वाली बात है कि यहाँ पर INR ले ही नहीं रहे हैं।
bali में स्टे करने के लिए कूटा नाम की लोकेशन सबसे बेस्ट है, जो कि केवल 4 से 5 किलोमीटर की दूरी पर है। और इस छोटी सी दूरी के लिए आपको एयरपोर्ट से 1000 से 1200 रुपए तक देने पड़ सकते हैं। इसलिए मैंने यहाँ कस्टमाइज पैकेज महाराजा ट्रैवल्स से लिया था, जिससे ट्रांसपोर्टेशन की कॉस्ट आधे से भी कम पड़ी।
सुबह के बज गए हैं 11:30। वैसे तो निकल जाना चाहिए था 10 बजे ही, लेकिन लेट हो गया क्योंकि लेट से पहुँचे थे और काफ़ी रात हो गई थी। तो धूप काफ़ी है यहाँ पर। ये अपना रिजॉर्ट है और चलते हैं, देखते हैं क्या क्या है आज घूमने के लिए और कितने खर्चे वर्चे लग जाते हैं।
bali काफ़ी बड़े एरिया में फैला हुआ है और यहाँ घूमने के लिए beaches, waterfalls, temples, natural places, volcano और राइस टेरेस हैं। इसके अलावा यहाँ से आइलैंड टूर भी होते हैं, जिसमें आज मैंने अपनी जर्नी स्टार्ट की यहाँ के पांडवा बीच से, जहाँ तक पहुँचने के रास्ते ही काफ़ी प्यारे हैं।
bali का पांडवा बीच बहुत ही खूबसूरत है और यहाँ पर मैं आ चुका हूँ ड्रोन लेके और बहुत प्यारे शॉट्स लेने वाला हूँ। अगर वैसे आपको नज़र से देखना है तो यहाँ से आप देख सकते हो और यहाँ पे नहा धो सकते हो आप आराम से, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बहुत ही प्यारा सुंदर सा बीच है जिस पर ब्लू ब्लू ओशियन दिखेगा और बढ़िया सी वेव्स आ रही है। यहाँ पे बढ़िया चेयर्स भी लगी है तो आराम से चेयर्स पे बैठ जाओ। बाकी इतनी बातें क्यों करते हैं, व्यू देखते हैं ना ड्रोन के थ्रू।
ये बीच कूटा से लगभग 22 किलोमीटर की दूरी पर है और यहाँ आप व्हाइट सैंड बीच पर घंटों अपना समय बिता सकते हैं। हालांकि यहाँ कोई वाटर स्पोर्ट्स एक्टिविटी नहीं होती है, पर वाटर स्पोर्ट्स के लिए भी मैं आपको वीडियो में आगे सही लोकेशन बताऊंगा। वहीं इससे और भी खूबसूरत है इसी के ठीक बगल में पड़ने वाला मेलास्ती बीच, जहां बेहद खूबसूरत वेव्स वाले नीले समुंदर के साथ आपको एक पुरानी सी शिप भी देखने को मिलेगी।
किसी भी ट्रिप में होटल अच्छा होना ज़रूरी है और bali में मैंने जो होटल लिया है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर ये रहा मेरा रूम। अभी पहले वॉशरूम यहाँ पे दिखाता हूँ। ये रहा वॉशरूम और इधर आपको ये पूरा रूम दिखेगा। काफ़ी बड़ा सा रूम है, एयर कंडीशन रूम है। यहाँ पर भाई एसी की ज़रूरत बहुत होती है क्योंकि गर्मी पड़ती है। और यहाँ पे पूल व्यू वाला ये पूरा रूम है। होटल का नाम है होटल डायमंड और कूटा में ये पड़ता है। और यही होटल नहीं है, बहुत सारे ऐसे होटल हैं और रेंज आपको बताऊंगा तो आप हैरान रह जाएंगे। मतलब यहाँ पर इस तरह के इस कैटेगरी के रूम मिल जाते हैं आपको 1500 से 2000 रुपये में, इंक्लूडिंग ब्रेकफास्ट। सो बहुत बढ़िया सी बात है ये और मतलब सस्ते सस्ते मिल जाएंगे और इससे कम में भी अवेलेबल हैं यहाँ पर कई सारे। तो आपकी मर्ज़ी, जैसा भी आप बुक करवाना चाहते हैं। बाकी मैं डिस्क्रिप्शन में मैंने डिटेल दे दी है। मैंने महाराजा ट्रैवल से बुक करवाया था, ये पूरा पैकेज ही लिया था तो उससे और भी मुझे चीप पड़ गया। एक प्रॉब्लम हो सकती है खाने पीने की, जो ब्रेकफास्ट आप इंक्लूड कराते हैं तो कई बार होता है कि ब्रेकफास्ट मन मुताबिक नहीं होता है। जैसे यहाँ पर मुझे ब्रेकफास्ट मन मुताबिक नहीं मिला है क्योंकि मैं वेजिटेरियन हूँ, बहुत ऑप्शन नहीं है, केवल एक राइस मिलता था और बाकी फ्रूट्स वगैरह। सो ये प्रॉब्लम हो सकती है, तो उसके लिए आप चाहे तो बाहर से ब्रेकफास्ट कर लें और अगर नॉनवेज वगैरह खाते हैं तो यहाँ पे भी कर सकते हैं।
bali में काफ़ी हिंदू रहते हैं और यहाँ भी भगवान गणेश और विष्णु जी के साथ काफ़ी देवी देवताओं की पूजा की जाती है। हालांकि यहाँ का हिंदू कल्चर हमारे भारत से काफ़ी अलग है।
bali की एक और प्रसिद्ध प्लेस है और वो है तान्हा लॉर्ड टेम्पल, और इसका होता है सनसेट टूर, मतलब सनसेट के टाइम पे ही लोग यहाँ पर आते हैं। कैसा है वो तो जाकर पता करेंगे, लेकिन जो यहाँ की एंट्री फ़ीस है, यहाँ पर एंट्री फ़ीस बहुत महंगी होती है, इस पर आपके काफ़ी खर्च होंगे। और ये अराउंड होता है 60,000 पर पर्सन, यानी कि अराउंड 300 से 350 रुपीज़ के आसपास इतना पैसा आपका लग जाएगा। तो मतलब 300-350 की टिकट में वर्थफुल है कि नहीं, चल के देखते हैं। तान्हा लॉट ऐसी प्लेस है जिसको आप मिस ना करें, मस्ट विजिट प्लेस है। मैं पहले ही बोला कि वर्थफुल है या नहीं ये तो जाके पता चलेगा। और जैसे ही आप गेट के अंदर एंट्री करेंगे आपका मन करेगा पैसे तो वसूल हो गए। इधर आपको पहले जो गार्डन, ये पहले पिछली बार आया था तो मुझे नहीं दिखा था, ये गार्डन है यहाँ पर, और भी चीज़ें बताता हूँ। और ये यहाँ पर ये व्यू है, सनसेट का टाइम हो रहा है, धीरे धीरे जो सन है हमारा वो नीचे जा रहा है। अब यहाँ पर है क्या, एक्चुअली यहाँ पर होता क्या है, लो टाइड और हाई टाइड होता है, और जो अभी है हाई टाइड है और ये सारा का सारा नीचे का हिस्सा डूबा हुआ है और <laughs> पूरा हिस्सा नीचे का यहाँ का डूबा हुआ है। और जब ये मतलब लो टाइड हो जाता है तो आप नीचे तक जा सकते हैं, ये चीज़ें हैं। तो अभी अगर आप देखेंगे सनसेट का व्यू यहाँ से बहुत आसानी से आप देख सकते हैं, बहुत प्यारा व्यू दिखता है। वो अंडमान में जैसे हम गए हुए थे ना नेचुरल ब्रिज पे, कुछ वैसा ही ये भी है, लेकिन यहाँ पर इसके ऊपर टेम्पल बने हुए हैं और काफ़ी अलग चीज़ें हैं। और बाकी ये ओशियन का बहुत सुंदर सा नज़ारा है, इधर गार्डन है, आपको आना चाहिए यहाँ पर, बस यही कहूँगा मैं।
bali में आप करेंसी एक्सचेंज यहाँ की कूटा मार्केट में करवा सकते हैं, जहाँ इंडियन रुपी भी मिल जाते हैं, लेकिन वैल्यू काफ़ी कम मिलती है, इसलिए इंडिया से डॉलर लेकर आए।
अगर आप indonesia की ट्रिप पर आ रहे हैं तो आपको एक बात बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है जानना, वो होती है यहाँ की करेंसी के बारे में। मैंने यहाँ सारी करेंसी लगा रखी है और इसके बारे में भी बताऊंगा। सबसे पहले वैल्यू जान लेते हैं कितना होता है। अगर आपको इंडोनेशियन करेंसी चाहिए तो 1 रुपये में आपको 188 इंडोनेशियन रुपया मिल जाएगा करंट वैल्यू के हिसाब से, जो कि ऊपर नीचे होता रहता है। अब मैं 200 का सीधा सीधा हिसाब मान लेता हूँ कि 200 लगता है, क्योंकि कैलकुलेशन में थोड़ी दिक्कत होती है। तो यहाँ सबसे पहले मैं दिखाता हूँ ये 1000 की नोट, यहाँ की नोट बहुत बड़ी बड़ी आपको देखने को मिलेगी। ये 1000 की नोट है लेकिन इसकी वैल्यू मात्र 5 रुपये है। 500 का यहाँ सिक्का भी आता है, मतलब इसकी वैल्यू केवल आपकी 2.5 रुपये के आसपास है। इसी तरह से 2000 का है और ये 5000 का है और ये 10,000 का है जिसकी वैल्यू 50 रुपये है, इसकी 25 रुपये है। और इसका आप कैलकुलेट कर लो।
इसके अलावा यहाँ 20,000 और 50,000 और 1 लाख की भी नोट आती है। ये है यहाँ की सबसे बड़ी नोट जिसकी वैल्यू है लगभग 500 रुपये के आसपास। तो इसमें कंफ्यूज ना हो, हमेशा कैलकुलेटर को ऑन रखें और आपको ढेर सारा पैसा तो मिल जाएगा। आप मतलब 1000 रुपये भी देंगे तो आपको ढेर सारा पैसा मिल जाएगा, मतलब 10,000 की आपको 20 नोट मिल जाएगी लगभग, लेकिन उसकी कोई खास वैल्यू नहीं होती है। मतलब यहाँ पर अगर आप ब्रेड भी लेने जाएंगे तो ब्रेड आपको मिलेगी कितने की, वो भी आपको मिलेगी, मतलब उसके लिए आपको देना पड़ेगा शायद 20,000 इंडोनेशियन रुपया, तो वो लगभग आपका पड़ गया 100 रुपये या फिर उससे कम भी रही। अगर 10,000 रुपया देना पड़ा तो 50 रुपये की ब्रेड पड़ेगी। तो वैल्यू सेम है, इसमें कंफ्यूज ना हो जाए कि भाई 10,000 रुपये मिल रहा है इतना ज़्यादा है, कुछ नहीं है। वैल्यू जो है वो ऑलमोस्ट इंडिया और यहाँ की करेंसी की सेम है।
कूटा में ही आपको खाने पीने के कुछ प्योर वेज रेस्टोरेंट्स मिल जाएंगे, जहां आपको एक रोटी के लिए लगभग 150 रुपये तक देने पड़ सकते हैं। वहीं एक डोसा के लिए आपको 400 रुपये तक देने पड़ सकते हैं। वहीं दाल आपको 500 रुपये तक की पड़ती है। पर अगर आप bali का पैकेज ले रहे हैं तो इन खर्चों में आप कुछ सेविंग जरूर कर सकते हैं।
कूटा में है बॉलीवुड मसाला रेस्टोरेंट, जहां पर मैंने जिनसे बुकिंग कराई है महाराजा ट्रैवल्स से, उन्होंने मेरा खाने पीने का अरेंजमेंट कराया। और यहाँ पर एक ख़ास बात है कि आपको बुफे मिल जाता है और इसमें दाल चावल पनीर की सब्ज़ी है और मिक्स की एक सब्ज़ी कोई दिख रही है, और बाकी आपको डेजर्ट वगैरह भी मिल जाते हैं, सैलड्स मिल जाते हैं। तो मेरा रिकमेंडेशन रहेगा कि आप यहाँ पर आ सकते हैं और अपना पेट भर सकते हैं। अनलिमिटेड होता है और अनलिमिटेड मिलना थोड़ा सा मुश्किल होता है आप यहाँ पे जब आप घूमने निकलते हैं तो, क्योंकि आप थोड़ी थोड़ी ऑर्डर करते हैं तो काफ़ी कॉस्टली पड़ता है। सो ये बेटर ऑप्शन आपके लिए रहेगा। और कोटा में भी है मेन मार्केट में, तो आप एक्सप्लोर करते हुए यहाँ पे आ सकते हैं।
bali की नाइट लाइफ बहुत पॉपुलर तो नहीं है, लेकिन जितनी है उतने में आपको मज़ा ज़रूर आएगा।
यहाँ पर ग्रैब ऐप का यूज़ कर सकते हैं और कहीं भी घूमने के लिए। मैंने फिन्स क्लब <laughs> ये मेरे से लगभग 7 किलोमीटर के लिए अराउंड 250 रुपये ले रहे हैं और कम में भी हो जाता है। ओके <laughs> तो ये आप यूज़ कर सकते हैं, ग्रैब ऐप पर डाउनलोड कर लें। जैसे इंडिया में ओला उबर होता है, वैसे यहाँ पे आप मतलब बाइक पे बैठ सकते हैं, स्कूटी पे बैठ के साथ में जा सकते हैं, ड्राइवर होते हैं, और टैक्सी भी आपको मिल जाती है। सो दोनों ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है और ये काफ़ी सस्ती सर्विस आपके लिए पड़ सकती है अगर आपको लोकल थोड़ा बहुत घूमना है तो। Hello,
Hey, what's going on, brother? Hey,
where are you from?
We're from Western Australia, mate.
Australia.
Where are you from?
India.
India.
Yeah, no, Ricky Ponting.
Oh,
Hello.
यहाँ के सेमिन्याक नाम की जगह पर कई क्लब्स हैं, जिनमें से एक फेमस क्लब है फिन्स बीच क्लब।
बिल्कुल फ्री की बीच पूल पार्टी करना चाहते हैं तो bali के फिन्स बीच क्लब में आ जाए, मजा आ जाएगा आपको।
फिन्स बीच क्लब में आपको फ्री एंट्री मिलती है और ये कूटा से लगभग 12 किलोमीटर की दूरी पर है, जहां पर कुछ और भी क्लब्स हैं। यहाँ पूल है जिसमें आप ड्रिंक्स के साथ कुछ खा पी सकते हैं और भरपूर डांस के साथ एंजॉय भी कर सकते हैं। यहाँ पर आप स्विम वियर भी कैरी करके जाएं और ड्रेस कोड के लिए डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी है। वहीं आप यहाँ पर इवनिंग में 8 से 9 बजे तक पहुँच जाएं, जब यहाँ पर आपको अच्छा खासा क्राउड देखने को मिलता है। bali के नेक्स्ट पार्ट में मैं आपको यहाँ के उबुद नाम की जगह ले चलूंगा, जहाँ मैं आपको वाटरफॉल, वोल्केनो और यहाँ के कुछ टेम्पल्स के साथ यहाँ आप कैसे स्कूटी हायर कर सकते हैं और कितने खर्च हो सकते हैं और उसके साथ ढेरों जानकारी दूंगा। तो पूरी जानकारी के लिए bali के आने वाले पार्ट्स जरूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।